नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS Bharat और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। वक्त हो गया है खास खबर का। उत्तर प्रदेश के अमेठी की गौरीगंज सीट से समाजवादी पार्टी के बागी विधायक राकेश प्रताप सिंह ने अयोध्या धाम तक पैदल यात्रा शुरू की। इससे पहले रविवार शाम सपा विधायक पहले अपने पैतृक गांव मऊ पहुंचे, जहां उन्होंने अपने आवास से इस यात्रा का शुभारंभ किया। उन्होंने अपने माता पिता से आशीर्वाद लिया और फिर कुलदेवी मां के दर्शन किए। राकेश प्रताप सिंह ने अपनी पदयात्रा शुरू करने की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर शेयर की हैं। सपा विधायक ने कुछ दिन पहले ही राम भक्तों के साथ पदयात्रा शुरू करने का ऐलान किया था। बता दें कि अमेठी जनपद के विधायक राकेश प्रताप सिंह काफी तेज तर्रार और दमदार क्षेत्रीयों में से एक माने जाते हैं। वहां अपनी बात बेबाकी से रखते हुए समाज सेवा में सक्रिय रहते हैं। विधायक राकेश प्रताप सिंह समाजवादी पार्टी से विधायक हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी की नीतियों से नाराज होकर जिस तरीके से भगवान राम की उपेक्षा समाजवादी पार्टी ने की, उससे सनातनी होने के नाते राकेश प्रताप सिंह पार्टी में रहकर भी अपनी आवाज बुलंद करते रहे और अंत में सपा छोड़कर वो भाजपा में शामिल हो गए। उन्होंने संकल्प लिया कि हम अयोध्या में विराजे रामलला के दर्शन अपने गृह गांव मऊ से पैदल चलकर करेंगे और उनकी मनोकामना पूरी हुई। इसी क्रम में 11 नवंबर को अपने गृह गांव मऊ से उन्होंने हजारों राम भक्तों और श्रद्धालुओं समर्थकों के साथ यात्रा शुरू की, जहां मुसाफिर खाना होते हुए हलियापुर पहुंचे। विधायक राकेश प्रताप सिंह का ननिहाल भी उमरा गांव में है। उनके मामी और पारिवारिक जनों ने हलियापुर पहुंचकर उनका भव्य स्वागत किया। हलियापुर में बाबा ढाबा पहुंचकर नागेंद्र प्रताप सिंह के लड़के कारगिल शहीद राजेंद्र सिंह की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और साधन सहकारी समिति हलियापुर के अध्यक्ष किरण सिंह, प्रताप सिंह, धीरेन्द्र प्रताप सिंह और समाजवादी पार्टी के पूर्व मनोनीत कार्यकारिणी सदस्य अजय सिंह भी मौजूद रहे। वहीं पत्रकार प्रभात सिंह की छोटी नातिन सौम्या सिंह ने राकेश प्रताप सिंह को माला पहनाया तो राकेश प्रताप सिंह ने पलटकर माला उस बच्ची को पहनाया और राकेश प्रताप सिंह भावुक हो गए। इसी क्रम में पूर्व प्रमुख रविंद्र प्रताप सिंह के महाविद्यालय में भोजन आदि की व्यवस्था की गई। भोजन करने के बाद पुनः अयोध्या धाम यात्रा के लिए विधायक के साथ पदयात्री काफिले के साथ निकल पड़े, जहां पिठला और कुमारगंज मिल्कीपुर होते हुए हजारों की संख्या में पदयात्रा आगे बढ़ती चली गई। जिस क्षेत्र से पदयात्रा गुजर रही थी वहां भारी भीड़ एकत्रित हो रही थी, जिसको देखते हुए पुलिस प्रशासन चाक चौबंद रहा और सुरक्षा की कई गाड़ियां तैनात की गईं। साथ ही पुलिस के अधिकारी भी तैनात रहे। अयोध्या से CNEWS संवाददाता इंद्र बहादुर की रिपोर्ट। देखा जाए तो सपा विधायक का कहना है कि वो मंदिर के उद्घाटन के समय ही अयोध्या जाना चाहते थे। उन्होंने विधानसभा में सभी विधायकों को भी ये प्रस्ताव दिया था कि वो सामूहिक रूप से अयोध्या जाए और रामलला के दर्शन करेंगे, लेकिन पार्टी अध्यक्ष से मिले आदेश के बाद वो नहीं गए थे। उन्होंने पार्टी हाईकमान से बात उन उन्होंने पार्टी हाई कमान की बात मानते हुए राम मंदिर के दर्शन नहीं किए, लेकिन वो पदयात्रा करते हुए रामलला के दर्शन करेंगे। वहीं राकेश प्रताप की इस पदयात्रा ने सियासी तपिश भी बढ़ा दी है। उपचुनाव आने वाले हैं, ऐसे में राकेश प्रताप का सपा छोड़ bjp में शामिल होना भी अखिलेश यादव के लिए बड़ी मुसीबत बन गया है। अब इसकी भरपाई अखिलेश कैसे करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी और खबरों के लिए आप बने रहिए CNEWsbharat के साथ।